आज हम सीखने वाले हैं Apex point अपने blouse में या कुर्ती में कैसे लें। हर साइज में Apex point अलग-अलग होता है और हर उम्र में Apex point अलग-अलग होता है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर आप एक यंग पर्सन हैं तो आपका Apex point हमारे जो भी मैं आपको आज चार्ट लिस्ट बनाकर देने वाली हूँ उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। लेकिन जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती रहती है वैसे वैसे ही हमारा Apex point थोड़ा थोड़ा डाउन होता रहता है। एक तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरा, आप क्या बना रहे हो। अगर आप कोई भी आउटफिट नॉर्मल में बना रहे हो तो आपका Apex point नॉर्मल में जाएगा, लेकिन वहीं पे अगर आप पैडेड बना रहे हो तो आपका Apex point अपनी जगह से थोड़ा सा ऊपर अप हो सकता है। लेकिन अगर आप यही Apex point पैडेड blouse वाला Apex point नॉर्मल blouse में ले लेंगे तो जब आप पहनेंगे, अपना blouse सेट करेंगे, तब तो आपका Apex point परफेक्ट रहेगा, लेकिन धीरे धीरे करके Apex point नीचे आने लगता है, जो blouse में अच्छा नहीं लगता। सोचो आपने Apex point 10 इंच लिया है, लेकिन आपका बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग Apex point 11 इंच है, तो आपका blouse वाला Apex point तो ऊपर चला जाएगा, लेकिन बॉडी पे जो Apex point है वो नीचे आ जाएगा। इससे आपका कफ साइज खराब हो जाएगा और आपकी फिटिंग भी खराब हो जाएगी। आज की ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे पहले वाली जो मैंने वीडियो बनाई है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वो वीडियो आपको जरूर देख लेना है, क्योंकि वहां पर मैंने एक ही मेजरमेंट से सारे मेजरमेंट कैसे निकालते हैं वो एक्सप्लेन किया है। आपके लिए बहुत यूजफुल है कि एक ही मेजरमेंट से सारे मेजरमेंट कैसे निकालेंगे, शोल्डर कैसे निकालेंगे, आर्मोल कैसे निकालेंगे। इससे आपको कोई मेजरमेंट लेना भी नहीं पड़ेगा, आप एक ही मेजरमेंट से सारे मेजरमेंट निकाल पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। ये मैंने थोड़ा सा Apex point के लिए आप सब लोगों को डिटेल्स में बताया है। देखो यहाँ पे हमारा बस्ट साइज है और बस्ट साइज के अकॉर्डिंग Apex point किस में कितना लेना होता है वो लिखा है। उसके साथ साथ आपका एपेक्स टू एपेक्स कितना है, ये वाले पॉइंट्स निकालने के लिए आपको कोई फॉर्मूला यूज नहीं करना है, लेकिन आपका एपेक्स टू एपेक्स निकालने के लिए फॉर्मूला यूज किया जा सकता है। अगर आपने नहीं लिया है तो एक मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ये वाले पॉइंट्स निकाल सकते हो अपने बस्ट साइज के अकॉर्डिंग। अब देखो आपका जो भी बस्ट साइज है इसको 10 से डिवाइड कर दीजिए, आपका Apex point से Apex point का जो गैप है वो आ जाएगा। अभी देखो बस्ट साइज 28 से 50 साइज के बीच में आपको कौन से साइज में कितना Apex point लेना है वो एक्सप्लेन करेंगे। 28 साइज में आपका Apex point 8 इंच से 8.5 हो सकता है। देखो यहाँ पे 8 से 8.5 ही क्यों लिया है, क्योंकि Apex point कहीं ना कहीं हाइट के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर मेरा हाइट नॉर्मल है तो Apex point कम रहेगा, लेकिन अगर मेरा हाइट बहुत ज़्यादा है तो Apex point हमारा अपने आप ही ज़्यादा हो जाएगा। तो अगर हाइट ज़्यादा है तो आप 8.5 लेंगे, हाइट आपकी कम है, हाइट के ऊपर भी नहीं होता। आपने कभी नोटिस किया किसी किसी का बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि नेवल से ऊपर वाला पार्ट आपका थोड़ा लॉन्ग रहता है और कई लोगों का नेवल से नीचे वाला पार्ट थोड़ा लंबा रहता है। देखा है ना, कई लोगों की टांगे बहुत लंबी होती है, लेकिन कई लोगों का अपर पार्ट बहुत लंबा होता है, जिसकी वजह से वो सेवन इंच का नेक पहनते हैं, एट इंच का पहनते हैं तो छोटा नेक हो जाता है। लेकिन कई लोगों का ये पार्ट छोटा होता है, जिसकी वजह से सेवन इंच भी नेक डीप रखेंगे तो वो डीप दिखेगा। ये रीजन होता है और ये पहचान भी है कि आप जान पाएंगे कि कितना किसका साइज ज्यादा है कम है। Apex point से Apex point आप 8.5 लेंगे 28 साइज में। एपेक्स टू एपेक्स आप सभी साइज में 10 से डिवाइड करके लेंगे। उसके बाद 30 साइज में 8.5 से 9 इंच लेना है। 32 साइज में 9 इंच से 9.5 लेना है। 34 साइज में 9.5 से 10 इंच लेना है। ऐसे ही 36 में 10 से 10.5 तक आएगा। 38 साइज में 10.5 से 11 इंच आएगा। 40 साइज में 11 इंच से 11.5 आएगा। उसके बाद 42 साइज में 11.5 से 12 इंच तक आएगा। उसके बाद आपका 44 साइज में 12 से 12.5 आएगा। 46 में 12.5 से 13 इंच, 48 साइज में 13 से 13.5 और लास्ट में आपका 50 साइज है। ऐसे ही 50 साइज में 13.5 से 14 इंच। ऐसे ही आप नीचे वाले पार्ट में भी निकाल सकते हो और एक्स्ट्रा नंबर्स, ऐसे ही आप छोटे साइज में भी निकाल सकते हो एक्स्ट्रा नंबर्स। स्मॉल साइजेस में Apex point की ज़्यादा नीड नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ हमें प्लेट डालना होता है। तो इस तरीके से आप अपना बस्ट साइज के अकॉर्डिंग Apex point निकाल सकते हैं और एपेक्स टू एपेक्स भी निकाल सकते हैं। दो चीज़ें ध्यान में रखनी है, एक आपकी एज और एक आपका हाइट। कई बार तो हमें हाइट के अकॉर्डिंग लेना होता है, कई बार हमें एज के अकॉर्डिंग लेना होता है। दूसरी चीज़ है कि जब भी आप Apex point से Apex point ले रहे हो तो it's depend on your blouse. आप पैडेड बना रहे हो तब भी फर्क पड़ेगा, नॉन पैडेड बना रहे हो तब भी फर्क पड़ेगा। पैडेड तो आपका बॉडी के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाता है, लेकिन नॉन पैडेड बॉडी के अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं होता, आपको बॉडी के अकॉर्डिंग लेना होता है। ऐसा नहीं है मैंने आपको 36 बताया है तो 36 में 10.5 ही लेना है। अगर एजेड पर्सन है और नॉन पैडेड blouse पहनता है तो हो सकता है 10.5 से 1 इंच एक्स्ट्रा भी लिया जाए, क्योंकि इट्स डिपेंड ऑन blouse. अगर blouse आपका नॉन पैडेड है तो हो सकता है इससे हाफ इंच और एक्स्ट्रा ले पाएँ। और अगर एजेड पर्सन है, जैसे हमारा 40 प्लस हो जाता है तो हमारा Apex point हाफ इंच नीचे आ जाता है नॉर्मली, लेकिन वहीं पे अगर हम 45 प्लस में जाते हैं, 50 प्लस में जाते हैं तो Apex point और हाफ इंच नीचे हो जाता है। तो हर 5 साल 10 साल में Apex point नीचे होता रहता है। और कई लोग बॉडी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग भी होता है। कई बार आपने बॉडी स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि Apex point अपनी जगह से थोड़ा नीचे जनरली आ जाता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। I hope आज के टॉपिक से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज के टॉपिक में सबसे नया क्या था।
दूसरी बात, अगर आपको फैशन डिज़ाइनर बनना है या फिर कंप्लीट फैशन डिज़ाइनिंग कोर्स करना है तो आप हमारे Nisha Rajput coaching app को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे नीचा Nisha Rajput coaching app में वो सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे जो आपको स्टिचिंग से रिलेटेड बहुत हेल्प करेंगे। अगर आप भी सिलाई करते हैं, स्टिचिंग करते हैं, तो मेरी वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि मैं वो सारे नए टॉपिक्स आजकल लेकर आ रही हूँ जो आपको आ, किसी भी वीडियो में, किसी भी बुक्स में नहीं मिलेंगे, क्योंकि मैं पहले अपना सर्चिंग करती हूँ और उसके बाद मैं आप लोगों तक पहुँचाती हूँ इस आ, सभी टेक्निक्स को, इन सभी पॉइंट्स को। तो I hope आज की वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। स्क्रीन पर जो नंबर दिए गए हैं, इन नंबर पे आपको कोर्सेज से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगी अगर आपको हमारा कंप्लीट फैशन डिज़ाइनिंग कोर्स करना है। लेकिन रिसेंटली फिफ्थ नवंबर से स्टार्ट होने जा रहा है one year fashion designing course का पार्ट, यानी कि हम स्टार्ट कर रहे हैं इलस्ट्रेशन, यानी कि स्केचिंग। स्केचिंग से हम ये कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर आपको स्केचिंग सीखना है, बिल्कुल जीरो से सीखना है, पेंसिल होल्ड करना नहीं आता है, शेडिंग करना नहीं आता है, आपको थ्री डी लुक क्रिएट करना नहीं आता है, तो इसमें आप, हम आपकी बहुत हेल्प करेंगे, जिसमें आपको One month का ये कोर्स है, सिर्फ और सिर्फ One month कोर्स है, उसमें आपको स्केचिंग करना आ जाएगा। तो ये ओनली One month का कोर्स भी आप अलग से ज्वाइन कर सकते हैं, जो हमारा One year का ही पार्ट है। अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप हमारे One year कंप्लीट कोर्स में कंटिन्यू रह सकते हैं। ओके एवरीवन, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक नई वीडियो के साथ। Take care, bye bye.